यहां पर हमने पास given क्या है 5 plus 3 plus 2 is equal to 15 यहां पर 15 10 and 22 ठीक है 9 plus 2 plus 4 is equal to 18 36 52 इस तरह से हमने पास यह given हो रहा है हमें find out करना है 7 plus 2 plus 5 क्या होगा यहां पर ठीक है तो यह हम ध्यान से देखें यहां पर यह 15 कैसे आ रहा है 15 आ रहा है यह हम 5 & 3 को multiply करेंगे तब आएगा ठीक है फिर 10 कि कैसे आ रहा है 10 आ रहा है यह हम 5 & 2 को multiply करेंगे तो यह आ जाएगा equity to 22 कैसे आएगा 15 & 10 को add करेंगे तो क्या जाएगा 25 25 में से mid नंम्मर यह subtract करतेंगे तो हमार पास 22 आ जाएगा इस तरह से आ रहा है यह नम्मर ठीक है इस तरह देखो यह रूल और में भी हम चैनल एपलाइ करते हैं तो देखो 18 के सा रहा है नाइन इंटू टू करेंगे और फिर 36 आना चाहिए अपने पास इसको और इसको मल्टिप्लाइ करेंगे तो आ रहा है फिर 52 आना चाहिए हमार पास इन दोनों को 8 करने पर और माइनस 2 सब्ट्रेक्ट करने पर तो देखो इन दोनों का 8 क्या होता है 54 54 माइनस 2 52 अब देखो यह यहां पर देखते हैं इन दोनों को मल्टिप्लाइ करेंगे तो 48 आना चाहिए आ रहा है इन दोनों को मल्टिप्ला करेंगे तो 20 इन दोनों को मुल्टिपलाइ करेंगे तो 25 और इन दोनों को 8 कर देंगे तो कितना जाएगा 45 और 45 मायनस मिन नमबर सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो 41 इस तरह से आ रहा है अब देखो, अब हमारे पास 7 plus 2 plus 5 क्या आएगा, 7 plus 2 plus 5 आजाएगा अपने पास, सबसे पैदे तो इन दोनों को multiply करेंगे, तो कितना आजाएगा, 14, फिर हम इन दोनों को multiply करेंगे, तो कितना आजाएगा, 35, अब 40, 14 plus 35 कितना होता है, 49, और 49 में से हम mid number 2 है, वो subtract कर देंगे, तो कितना आजाएगा, 47, ठीक है, तो इस number को हम इस तरह से represent कर सकते हैं, okay, easy है,